किर्यान सपनों की उडान हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मौनिका और आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ एक कहानी जिसका नाम है मुर्क को शिक्षा मत दो किसी पहाड पर बंदरों का एक जुण रहता था एक बार पहाडों पर बर्षा और बर्फ पढ़ने के कारण बहुत अधिक ठंड हो गई थी इस ठंड से बचने के लिए बंदरों ने ऐसे फल को आग समझकर इखटा कर लिया जिसकी शकल आग से मिलती थी इस आग को सुलगाने के लिए सभी बंदर फूक मारने लगे बलकि एक बंदर तो आग समझके चारों और से तापने के लिए बैठ गया इन बंदरों को देखते हुए एक पक्षी बोला अरे तुम सब पागल होगी हो क्या ये आग नहीं है ये उससे मिलता जुलता फल है पला इससे सरदी कहां रुकेगी तुम लोग तो किसी पहाडी पर ये किसी गुफा में चुपने की बाद सोचो क्यों क्योंकि अभी तो बरफ बहुत पढ़ने वाली है बंदरों का सरदार बोला अरे तु पागल है क्या और हमें के समझा रहा है हम सब जानते हैं पक्षी ने एक बार फिर कहा अरे भाया मैं तुम्हारे ही इतकी बात कह रहा हूँ तुम भयंकर ठंड से बचने के लिए कहीं चिप जाओ नहीं तो इस ठंडी सरदी में मारे जाओगे पक्षी की बात सुनकर बंदरों को क्रोध आ गया उन बंदरों में से एक बंदर ने तो पक्षी को पकड़ कर उसको नोच कर पत्थर पर दे मारा यह मिला था उस बिचारे को फल शिक्षा देने का तो इस कहानी से हमें यह सिक्ष मिलती है कि मुर्क को कभी सिक्षा नहीं देनी चाहिए इसका कोई लाब नहीं होता तो यह थी आज की कहानी सुनते रहिए किडियान सपनों की उड़ान